एहा पक्षरे उच्चित्थि लाजे मुँआशु आशुवे आशनरु उच्छी मते स्पागत करी धांता मते प्रणाम करी धांता किन्तु से सबु करीव कन पदे कथा कही मध्ध मर सब्कार कला नहीं सुद्रकु बेदा पडाईला परी मुच्चान चिने मध्य दईब विधान अरी आहा कुमर सुकुमारी खन्या देए थिली अथच ये सबु सत कर्म लुप करी देला एलोकटा सड़ा अपवित्र होई रहे ये बड़ गर्बी एबंधर्म मर्जाला उलंगन करी ये प्रेत बा के बे हसेत के बे गांदे ए देह सरा पवित्र मसानी पाउंस बोली होँची भुतन का परिभ्य करे नर मुंद माल पिल्दुची देहरे हात गुरा का गहना परिपिल्दुची एटा खाली नाकु मात्र शिव बास्त बरे पुरा अशिव अर्थाद अमंगल रुप ये प्रेत प्रमत्वादी खांति तमग्वुनी सभावर जिव मनंकर नेता हायो मु ब्रम्भांक महरु यहर प्रसम सस्वनी एही भुतंक सर्दर आचार भ्रष्ट दुष्ट सभावर लुकटा हातरे मोर सरला निरिहा ज्योटा कुद्देहिदे मुनी बर मित्रय कईले हे बहु कथा कही कले किन्तु महादेवता हरो कोणोसी प्रतिबाद न करी प्रथम उरुजे परी वसी थिले सेही परी अभी चलीत भावरे वसी रहिले ता फळरे दख्यंक क्रधर मात्राहरी बढ़ी खला एबम से हातरे जल धरी अभिशाप देवाकु प्रस्तुत होई कले दक्ष कहिले ए सिवहेँची देवता बानंका मध्यरे नितांका अधम आजिर धरु यहाकू इंद्र उपेंद्रवादी देवगणंका सहिता आउ जग्जभाब ज्यानो जाउँ उपस्थित मुख्य मुख्य सभासद माने ताग को बहुत मना कले किन्तुसे कहारी कथा नमानी महादेवंको शाप देदे दे तापरे से अत्यांत क्रुद्ध होई सेही सभास्थर रूठी निजभवन को चाली गले महादेवंकर मुख्य अनुगत नंदिस्चर जाणी गले जे दख्य तांक प्रभुन को शाप देई छंती तेनुसे क्रधरे पाची जाई दख्य तथा तांकर दुर्भवचन को अनुमोदन करितिबा ब्राम्हन मानुकु अति भ्यंकर शाप देई देले से कहिले जे ही मरण धर्मी सईरक भुरुत्त देई सदा अद्रोही भगवान सदा शिवंक प्रति द्वेश कली छंती से ही भेदा वुद्धी मुर्ख दख्य तत्त ज्यान प्रति विमुख रहिबे से चात्र माश्य जग्यों कले अखय पुन्यों मिले इत्यादी आकर्षणिय बेदवाक्यर्य मुहित होई विवेक भरष्ट होई जाई छंती से विशय सुख पाइवाई च्छरे कपट धर्म मय ग्वस्था श्रमर्यासक्त रही कर्म कांडरे ही लागी रहंती से आत्म स्वरुपक भुली जाई देह कोही सर्वश्वली भावु चंती से पसुपरी होई जाई छंती तेनु से अत्यंत स्त्री लंपट होई जानतु खूब सिग्र तंक मुह छेली मुह परी होई जाओ सेही मुर्ख कर्म मैय विद्य कोही विद्यावनी भुजंती तेनु अन्य जेव मने तांकर अनुगामी भई भगवामु शंकरंकु अपबानी तकली छंती सेमानी मध्य जन्म मरण रुपी संचार चक्ररे पड़ंतु बेदवानी रुपी लतार फळश्रुती रुप चिताकर्षक फुस्परे उतार कर्म फळ रुप मन मुध्धकर गंधरे इमानंकर चित्त अस्थिर होई पड़ीछी तेनु एही शिवद्रोही माने कर्म जालर एही चंदी होई रहन्तु एही ब्राम्हन माने भग्या भध्य विचार चारी देई केवल पेट पुशिवा निमन तेही बिद्या तप ब्रतादिर आश्र नियन्तु तथा धन शरीर उइंद्रिय सुखकोही सुख बली भावी से अंदिश्वरंक महरू ब्राम्हनकुल प्रती एपरिय अभिशाप बानी सुणी तहार प्रती बदलरे भुगू एक दुस्तर शाप रूप ब्राम्ह दंड सुणाई देले वो कहिले जेओ माने सिवभग्त एबम जेओ माने सिवभग्त अनुमोधन करंती से माने सच्छत्र विरुद्धा चरणकारी एबम पाशांड हुई यांतु जेओ माने सौचा चार विहिन मंद बुद्धित था जटा पाउंश वस्थि माना धरणकरंती से माने सुरा वासबकु भलपाउथिवा सोईब सम्प्रदायरे दिख्खित होंतु आरे जेओ माने धर्म मज्यादार संस्थापक एबम बन अश्रमी मानंकर रख्षक सेही बेदो ग्राम भण मानकु तुमे माने जेओ निन्दा करूछ सेतरु जणा पड़ियाओ छिजे तुमे माने पासंड तार अश्रा नेई छ एही बेदो मार्ग ही लोको मानंक निमनते कल्यान कर एबम सनातन मार्ग पु तुमे माने सत्कुरुस मानंकर एही परम पवित्र सनातन मार्ग स्वरुप बेदो कु निन्दा करूछ तेनु जेओ मार्ग वरि भुत मानंकर शर्दार तुम रईष्ट देव निवास करंती तुमे सबु सेही पासंड मार्गरी जाओ मोनी भर मैत्रयों कहिले हे विदुर भुरुगु रुशिये परी अभिशाप देवारू भगवां शदा शिवा शामान्य विशर्ण माना होई निजर अनुचर मानंक सईता सेठार उठी चाली गरू शेठारे प्रजापति माने जेहु जग्यों करू थिले सेतिरे पुरु शत्तम श्रिहरी ही उपाश्य देव थिले सेही जग्यों एक हजार वर्षरे समापति बारू थिला तहा समापत करी सेही प्रजापति माने गंगा जमुनार संगमरे जग्यांतस नान कले एबं प्रशन्य चित्तरे निज निजस्थान को चाली कले इती श्रीमत भागवते मह पुरार्णी पारमहंस्यां संगितायां चतुर्थस कंधे दख्यो शाप नाम दुईतियो ध्यायह अथ तुरुतियो ध्यायह पितांक जग्यों शवरे जगो देवा पाइं सोतिंकर इच्छा मुनिवर मैत्रय कहिले हे बितुर एपरी भावरे सही ज्वाई उश्वरंक पारस्परी को विद्वेस भावना मल्थरे बहु कालविति कला एभी तरे ब्रह्मा दख्यों को समस्त प्रजापतिंकर अधिपति करी देए थांती ता फ़लरे दख्यों कर गर्भ आहरी बढ़ी जाई थाए से सिवंको तथा तांकर समर्थक अन्यान्य ब्रह्मा निष्ट मानंको जग्य भाग न दे शे मानंको निंदा पमान करिवा उद्देश्चरे प्रथमे बाज़कय जग्य कले एबं ता परे ब्रहस्पदी सव नामक एक महा जग्य आरंब कले सेही जग्योत सवरे जगो देवाकु सकल ब्रह्म हर्षी देवर्षी पित्र पुरुष देवता प्रभृती निज निज पत्नी मानंको सहीत आसी पहंची कले सेमाने समस्ते मिशी सेठारे मांगळी को काज्य समपन्न कले एबं दख्य सेही समस्तन को स्वागत सतकार कले सती सेही मानंक मुखरु सनिवाकु पाइले जे तांक पिताएक बिरालत जग्यो अनुष्ठान करुछंती से देखिवाकु भी पाइले जे तांकर निवास स्थान कोईलास पाखदेई बिभिन्न दिगरु विमान सबु जाओछी जख्य गंधर्व उकिन्नर प्रव्रतिंकर चन्चल नयनास्त्री मने कानरे कुंडल उकन्थरे हारवादी आभूशन पिन्धी सजबाजो हुई निज़ निज़ स्वामी मानंक सहित सेही विमाना बुडिकरे वसी जग्यो उत्सव दिखिवाकु जाओछंती ताहा दिखि तांक मनरे मध्य जग्यो देखिजिवाकु उत्साहो जागिला तेनुसे स्वामी भगबान भूतन आथंकु कहिले बामदेव सुनुछी आपणंक स्वसुर दख्यो प्रजापतिंक घरे एक विराट जग्यो चब हुँछी सबु देवो देवी कीपरी सेठाकु चाली चुनती देखुना आंती जदी आपणक होंते आमेवी जग्यो देखिवाकु सेठाकु जानते एही अबसररे आत्मियो स्वजन मनंको देखिवानी मनते मो भोनी मानेवी से मनंको बर मानंको सहिता निश्चय शेठाको आशीतिवे मु भावुछी मु वी आपनंको सहिता सेठाको जानती एबम मु बापा बहु देएतिवा गहना गंठी लुगा पटा अन्यान्य उपहारो आनमती सेठाको जाई निज निज स्वामिंक द्वरा सम्मानित होई आशी थिबा मोरो भोनी मानंकु तो था मोरो माउसी मानंकु उस नेह माई मानंकु देखिया शिवाकु बहु दिनो हैला मोमन उत्षुको हेऊची हे कल्यान मयो ता छडा सेठारे महर्शी माने आयोजन कुरुथिबा श्रेष्ट जग्यमी देखिवाकु मिलिबा। हे अजन्मा प्रभु आपन हेऊचंती जगत अधपती रहेतु आपनंकर जगत आपनंक अंगरे ही परिदृस्यमाना हेऊची किन्तु स्त्री सोहाब हेतु म मुँ आपनंक तत्तो विशारे अनभिज्यान पुनी मुँ अत्यांत अधम तेनु एही अभसररे मोर जण्मा भुमी देखिवाकु विशेस अच्छाय होची।